हेलो एवरीवन, वंस अगेन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pocket novel की स्टोरी Review जिसका नाम है mafiya ka junoon। इसकी ऑथर हैं रिंकू कुमार एंड इस स्टोरी का टाइटल है कहते हैं आग और पानी एक दूसरे के वजूद को मिटा देते हैं। अगस्त एक बिलीनियर mafiya है जो अपने ही लाइफ में बिजी है, तो वहीं पाखी एक कॉलेज में पढ़ने वाली बेहद खुशमिजाज लड़की हैं जो बेफिक्री से जीना पसंद करती हैं। उनके कम ही दोस्त हैं क्योंकि वो आ, मिलना जुलना पसंद नहीं करती, ज़्यादा जल्दी घुलती मिलती नहीं है किसी से। एंड क्या होगा जब ये दोनों मिलेंगे, आमने सामने होंगे, क्या इनके बीच पनपेगा प्यार या तकरार, क्या होगी इस इश्क की कहानी। इस स्टोरी में जो हमारी हीरोइन है पाखी, यार इनका क्या ही कहना, मतलब इनकी चुलबुल चुलबुली सा कैरेक्टर मस्त और अपने ही आ, मतलब अंदर बहुत सारी क्यूटनेस छुपाई हुई और इतनी खूबसूरत की मतलब क्या ही कहने। एंड इनके परिवार में ये अपनी लाइफ अपने हिसाब से जीती हैं। एंड इनके परिवार में अभी आपको सिर्फ इनके भाई दिखाए जाएंगे, उनका कैरेक्टर दिखाया जाएगा जो हैं प्रेम कुमार एंड जो पाखी से बेहद प्यार करता है। इस स्टोरी में जो पाखी का सरनेम है पाखी सेन है, पर जो प्रेम का सरनेम है कपूर है। अब ये क्या फंडा है, <laughs> कुछ तो गड़बड़ है दया। एंड इस इसके जो सरनेम अलग-अलग हैं इन दोनों के, ये तो अभी सस्पेंस है। एंड अभी प्रेम की हीरोइन इस स्टोरी में नहीं बताई गई है, मैं आपको बताऊं तो। मैं भी मे बी इनकी जो प्रेम है इसकी भी लव स्टोरी आगे जाके दिखाई जाए, हमें आगे जाके देखने को मिले इनकी जो लाइफ पार्टनर है वो, लेकिन अभी इस स्टोरी में ऐसा कुछ नहीं बताया गया है। खैर अब बात करें हमारी डेविल हीरो की, जो बिजनेस किंग अगस्त्य, इनकी फैमिली में अभी इनकी दादी के अलावा किसी का भी जिक्र नहीं किया गया है। एंड हाँ, मुझे एक बात और नोटिस करने वाली लगी जो मैं आपको बताना चाहूँगी, पता नहीं आप लोगों ने नोटिस की होगी या नहीं। अगर आप लोगों ने इस स्टोरी को पढ़ा है तो आपको इस स्टोरी में जो अगस्त का सरनेम है वो उसके सरनेम को यूज़ नहीं करता है। एक्चुअली इसमें अगस्त का कोई सरनेम ही नहीं दिया गया है, इसमें भी कुछ तो गड़बड़ है दया। एंड अब हमारे अगस्त को पहली ही नज़र में इश्क मोहब्बत प्यार हो जाता है, वो भी जुनूनियत वाला, आप समझ रहे हैं ना। <laughs> एंड हाँ, हमारी क्यूट सी पाखी उसे कुछ समझ ही नहीं आता एंड पर उससे मतलब वो अगस्त से बहुत ज़्यादा डरती है। यार ऑब्वियसली कोई भी अजनबी उसके पास आकर कहे कि आ, सिर्फ वो सिर्फ तुम सिर्फ मेरी हो एंड किसी के भी साथ नहीं देखना चाहता मैं तुम्हें, किसी से भी तुम बात नहीं करोगी and blah blah blah. And चाहे मतलब अगस्त इतना आ, पाखी के लिए पॉजिटिव है ना कि मतलब क्या ही कहने। पाखी अगर किसी से हाथ भी मिला लेती है तो वो लाल, पीला, हरा, नीला सब हो जाता है। इतना गुस्सा कर, इतना गुस्सा। एंड भाई बंदी क्या करे अब? <laughs> जीना हराम है उसका। एंड अब अगस्त काफ़ी मतलब अब बात करें अगस्त की तो अगस्त काफ़ी ज़्यादा हैंडसम है, रिच है तो ऑब्वियसली लड़कियाँ इसके लिए पागल हैं। एक नहीं, दो, तीन आप अगर स्टोरी पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, मंडराती रहती हैं उसके आगे पीछे, वो भी साइको सारी की सारी साइको ही हैं। <laughs> एंड अब देखना है कि पाखी ऐसे ही अगस्त से डरती रहेगी खौफ में रहेगी अगस्त के, अगस्त पाखी को अपनी कैद में रखने में कामयाब होगा या नहीं। एंड पाखी की बात करें तो वो अगस्त से डरती तो है, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि वो बहुत ही ज़्यादा डर रही है। एंड वो जवाब भी देती है उसको अगर उसे कभी गलत लगता है या कुछ भी, तो क्यूट सी नोक झोंक मिलती है उन दोनों की देखने को। एंड इसके बारे में प्रेम को पता चलेगा इन सब के बारे में कि जो अगस्त है उसको मतलब टॉर्चर टाइप का कर रहा है, तो प्रेम हमारे जो प्रेम है उनका भाई वाला रूप <laughs> देखा देखने को मिलेगा। प्रेम को पता चलेगा तो वो क्या होगा इस स्टोरी में, क्या रिएक्शन होगा प्रेम का, आ, क्या प्रेम और अगस्त टकराएंगे, मतलब मज़ा आएगा देखने में कि इन दोनों की फ़ाइट होगी या नहीं, एंड ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं या नहीं। एंड अभी मुझे ऐसा लग तो नहीं रहा है, बट फिर भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। इनकी फ़ाइट एक का जुनून है पाखी एंड दूसरे के लिए जान बसती है पाखी में, एंड कौन जीतेगा इसमें। एंड इसमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग, सबसे बड़ा इंटरेस्ट वाला जो पार्ट है मतलब है वो है इन सब का पास्ट, इन तीनों का पास्ट, इनके सरनेम का क्या फंडा है। एंड मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस स्टोरी को आगे आगे पढ़ने के लिए। इसके अभी सिर्फ ट्वेंटी फोर एपिसोड ही आए हैं। पाखी एंड प्रेम एंड अगस्त की फैमिली का सस्पेंस खुलने के बाद क्या होगा, एंड इनके फैमिली भी अभी सस्पेंस में है, एंड इनके जो सस्पेंस खुलेगा कि इनकी फैमिली में कौन-कौन था एंड है, तो क्या क्या धमाके होंगे। एंड ऑफ कोर्स अगस्त और प्रेम के बिजनेस राइवल्स भी आएंगे आगे जाके। तो अब इस स्टोरी को आप पढ़ सकते हैं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको स्टोरी कैसी लगी। Thank you for watching and subscribe कीजिए मेरे चैनल को।